एक समय की बात है, एक घने जंगल में एक सुंदर तालाब था। उस तालाब में एक मगरमच्छ और उसकी पत्नी रहते थे। उसी तालाब के पास एक पेड़ था जिस पर एक बंदर रहता था। बंदर और मगरमच्छ के बीच दोस्ती हो गई थी। बंदर रोज उस पेड़ से मीठे मीठे फल तोड़कर मगरमच्छ को खिलाता था और दोनों मिलकर खूब बातें करते थे। एक दिन मगरमच्छ ने अपनी पत्नी से अपनी दोस्ती के बारे में बताया। मगरमच्छ की पत्नी ने सोचा, अगर यह बंदर हर दिन इतने मीठे फल खाता है तो इसका दिल तो और भी मीठा होगा। अगर मैं इस बंदर का दिल खा लूं तो मुझे बहुत ताकत मिलेगी। उसने मगरमच्छ से कहा, मैं बंदर का दिल खाना चाहती हूँ। मगरमच्छ पहले तो हिचकिचाया, लेकिन फिर अपनी पत्नी की बात मान ली। अगले दिन जब मगरमच्छ बंदर के पास गया तो उसने चालाकी से कहा, मेरी पत्नी ने तुम्हें खाने पर बुलाया है। वह तुम्हारे बारे में बहुत सुन चुकी है और तुमसे मिलना चाहती है। बंदर खुश हो गया और मगरमच्छ की पीठ पर बैठकर तालाब पार करने लगा। बीच तालाब में पहुंचते ही मगरमच्छ ने बंदर से कहा, दरअसल मेरी पत्नी तुम्हारा दिल खाना चाहती है, इसलिए मैं तुम्हें उसके पास ले जा रहा हूं। यह सुनकर बंदर चौंक गया, लेकिन उसने तुरंत अपनी सूझबूझ का इस्तेमाल किया। उसने कहा, अरे तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मेरा दिल तो मैंने पेड़ पर छोड़ दिया है। अगर तुम्हारी पत्नी को मेरा दिल चाहिए तो हमें वापस चलना होगा ताकि मैं उसे ला सकूं। मगरमच्छ ने उसकी बात मान ली और बंदर को वापस पेड़ के पास ले आया। जैसे ही बंदर पेड़ पर चढ़ा, उसने मगरमच्छ से कहा, तुम कितने मूर्ख हो। क्या कोई अपना दिल अपने शरीर के बाहर छोड़ सकता है? अब जाओ और अपनी पत्नी से कहो कि उसे मेरा दिल कभी नहीं मिलेगा। मगरमच्छ को अपनी गलती का एहसास हुआ और वह शर्मिंदा होकर तालाब में लौट गया। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि संकट के समय बुद्धिमानी और सूझबूझ से काम लेना चाहिए।